आज जोत्पुर कोट ने आसाराम को आज इवन कारवास की सजा सुनाई तता साथ यह रोपी शिल्पी वे सरचंद को बीस बीस साल की सजा सुनाई गई दस हजा क्रोड के मालिक आसाराम सजा सुनकर कोट में ही रोने लगे वहीं कोट के आईस फैसले के बाद प्रीटतावैस के परिवान ने शब लोगों का सुक्रिया अदा किया वहीं एक दिल्चस बात और भी है कि आसाराम ने अपने जेल जाने के परिश्वारी अपने जेल जाने से पहले ही कर दी थी और कहीं न कहीं भगवान ने उसकी इस मंसा को पूरा कर दिया अब मेरा संकल्क होता है वो जेर सबेर भगवान भाली भूत करते है मेरे को तिहार जेल में जाने का भी संकल्क हो रहा है सच मुलत हूँ अब क्या पता किस निमित से जाऊंगा ऐसे ही जाओ नहीं तो मैना दू मैना सरकार ऐसा को योजना कर दे filthy मेरे को रहने दे तिहार जेल में जाओ जाओ नहीं जाओ तो साबर मती में जाओ मेरे को मन में हो रहा है कही नान जी दो बार जागया है तो अपन लि know भी उदर का माजा ले ले वो टिहार जेल के ओपर से हलीकॉप्टर भी गुआ है आमने देखा कैसा कैसा है बाहर से तो चार दिवारी ओपर से कौन रोखें में हलीकॉपटर वाले को बोला जरा राूंड ले ले मैं बाप वो टिहार जेल है मैं कै जरा ले उदर कभी आने का सोच रहा है तो कैसे हूँ